वो जब तक जिंदा है और जब तक भाजपा है वो कभी सत्ता में नहीं आ सकते।
पूरा विपक्ष को,
पूरे कांग्रेस के rahul gandhi को, मल्लिकार्जुन खड़गे को और उसको सोनिया को भी, सबको चैलेंज है जो विपक्ष में बोलता हूं, सबको।
ये तो केवल महंगाई महंगाई बोलते हैं, लेकिन उस दर उस समय में मजदूर की क्या रोजगार थी और आज की डेट में मजदूर की क्या है वो देखिए, फिर आप कैसे महंगाई को आप आकलन कर रहे हैं।
मैं जाट ही हूँ, तो जाटों में भी 50% bjp को सपोर्ट कर रहे
जाटों में 50% आ गया नंबर।
हैं। बिल्कुल जी बिल्कुल, ज़्यादा भी हो सकते हैं।
दोस्तों नमस्कार, मैं रोहित शर्मा, आप देखना शुरू कर चुके हैं hindustan9 news और आज हम बागपत लोकसभा में मौजूद हैं और यहाँ पर कुछ लोग हैं, इनसे सीधी बातचीत करेंगे और जानेंगे 10 साल कैसे बीते narendra modi के और अब कौन होगा अगला प्रधानमंत्री। क्या नाम हो गया जी?
राधेश्याम शर्मा।
शर्मा जी, क्या लग रहा है कैसे बीते 10 साल प्रधानमंत्री के?
देश का काया पलट हुआ है। पिछले दस सालों में जितना विकास हुआ है, जितना समाज के हर वर्ग की चिंता हुई है, इतनी पूर्व में कभी कोई प्रधानमंत्री कोई सरकार नहीं कर पाई। narendra modi जी की जो ये सरकार 2014 में आई थी, उसने देश का ओवरऑल डेवलपमेंट कायाकल्प किया है, नवनिर्माण किया है और पूरे देश को जागरूक किया है, हमारे स्वाभिमान को जागृत किया है। हमारा विकास निरंतर हो रहा है, सुरक्षा पे बहुत ध्यान है, चिकित्सा पे ध्यान है, शिक्षा पे ध्यान है। कोई स्फेयर, कोई विधा, कोई विभाग ऐसा नहीं जहां सरकार का ध्यान ना गया हो। गरीब से लगा के अमीर तक सब चीज़ों में विकास हुआ है और पूरा हिंदुस्तान ऋणी है कि हमारा देश का नेतृत्व ऐसे लोगों के हाथ में रहे ताकि देश उत्तरोत्तर तरक्की करे।
लेकिन आप तो कह रहे हैं शिक्षा पे ध्यान है, चिकित्सा पे ध्यान है, सारी चीज़ों पे ध्यान है। विपक्ष तो कहता है केवल ध्यान मंदिर मंदिर पर है प्रधानमंत्री का।
देखिए ऐसा है, आप भी बहुत जागरूक पत्रकार हैं और युवा हैं, होनहार हैं, पूरे देश में आप घूमते हैं। मंदिर पर ध्यान है सौ परसेंट सही, परंतु विकास की कोई विधा ऐसी नहीं जहां विकास पे ध्यान ना हुआ हो। शिक्षा, चिकित्सा, रोजगार, उद्योग और सुरक्षा पे ध्यान ना हुआ। कोई भी फील्ड ऐसा नहीं जहां इस गवर्नमेंट ने गौर ना की हो। इस गवर्नमेंट का तो ये एडिशनल काम है कि जो मंदिर, जो हमारी विरासत थी, जो हमारी संस्कृति थी, जो हमारे आक्रांताओं ने हमें दबा के रखा था, भारत की अस्मिता को गड्ढे में डाल दिया गया था, आक्रांताओं ने हम जो बेइज्जती की थी, जो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद अब चला है, अगर ये पहले होता तो देश बहुत तरक्की करता। और विपक्ष का आरोप निर-, बिल्कुल निराधार है, वो निराश है क्योंकि उन्होंने मंदिर वाले मामले में बहुत निगेटिव रोल अदा किया था। उन्होंने डायरेक्ट कारसेवकों पर गोली चला, हजारों आदमी को मार डाला था और सरयू नदी का पानी का रंग लाल कर दिया था। वो बहुत हत्या के आरोपी हैं। वो कहते हैं कि देश की सुरक्षा के लिए, धर्मनिरपेक्ष करने के लिए, हमने तो संविधान का पालन करने के लिए चलाना विकल्प नहीं होता एनकाउंटर में भी। अगर अगर पहले बौछार से रोक सकते थे, पुलिस फोर्स से रोक सकते थे, उनके पैर मार सकते थे, केवल हिंदू धर्म को हतोत्साहित करने के लिए लोगों को मौत के घाट उतारा गया था मुलायम सिंह की गवर्नमेंट में, और वो निगेटिव थे, आज भी निगेटिव है।
लेकिन अब तो rahul gandhi कह रहे हैं कि गारंटी दे रहे हैं, हमने गठबंधन बना लिया है, इंडिया गठबंधन, अब की बार मोदी को कुर्सी से उतार कर ही रहेंगे।
देखिए श्रीमान जी, जो इंडिया गठबंधन बता रहे हैं वो इंडिया नहीं, इंडिया और घमंडी गठबंधन है। इंडिया नाम लेके तो वो एक्सप्लोइट करना चाहते हैं एक देश का नाम लेके, और इंडिया रहा भी नहीं, भारत हो चुका। और जो constitution of India, India that is Bharat, India कुछ नहीं, जो भारत है वही इंडिया है। तो भारत तो नाम है, इंडिया कोई संगठन नहीं। और आपको ये बता दूं, ममता बनर्जी और कांग्रेस में जूत बंगाल में बजा हुआ साफ हो गया कि एक भी सीट कांग्रेस को वहां नहीं मिलेगी। वहां भगवंत मान ने कहा एक भी सीट तेरह की तेरह में से नहीं मिलेगी। केजरीवाल का भी यही हाल है। कोई जगह ऐसी नहीं जहां कोई भी संगठन दूसरी पार्टी कांग्रेस के साथ हो, केवल पीटे पिटाए घिसे हुए जिनकी कोई वजूद नहीं, केवल सपा के कहते हैं भाई हमारा कांग्रेस से गठबंधन रहेगा। और जूत यहाँ भी बजना निश्चित। एक कांग्रेस की आई थी, पांच इनकी आई थी, ये छह में से भी आधी रह जाएंगी, इससे ऊपर जाने के नहीं।
क्या पिटे पिटाए घिसे घिसाए हैं समाजवादी वाले?
हाँ बिल्कुल, कुछ है नहीं, इतना झूठ बोलते हैं वो, समझते हैं यूं उंगली करके कहते हैं Akhilesh, अरे भ्रष्टाचार हो रहा है, बेरोजगारी हो रही है, महंगाई बढ़ रही है। उनके जमाने में जितनी बद इंतजामी हुई है, पक्षपात हुआ है, तुष्टीकरण हुआ है, इतना किसी जमाने में नहीं हो सकता। और जितना भ्रष्टाचार उस गवर्नमेंट में था पांच मुख्यमंत्रियों में, इतना आज तक कहीं हुआ नहीं। और वो नहीं, वो इतना बोलते हैं झूठ, विधानसभा में कह रहे थे सफाया हो गया, कहाँ रहे वो? कुछ भी तो नहीं है। वे निगेटिव बोलते हैं। कल के पेपर में आपने देखा होगा, ये कहा कि सब सांसदों के यूपी में भाजपा टिकट काटने जा रही है क्योंकि उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है। और बस एक टिकट को छोड़ के फिर कहा वो जो एक टिकट संभवतः उनका इशारा मोदी जी की तरफ होगा कि वो कॉन्स्टिट्यूंसी बदलेंगे, वो हो सकता है सुदूर सुदूर प्रदेश में चले जाएं। वो उनकी निगेटिविटी है, लोग के ब्रेन वॉश करने चाहते हैं। जो गोबल्स था हिटलर का प्रचार मंत्री, उसने ये कहा था सौ बार झूठ बोलने से वो सारा झूठ सच हो जाएगा। ये बिल्कुल बकवास है। Akhilesh यादव को ये पता नहीं कि उससे पढ़े लिखे अनुभव के और सेंसिबल आदमी बहुत हैं पूरे हिंदुस्तान में, वो कुछ की कुछ गिनती नहीं, बड़े घर में पैदा हो गया, अंबार था नोटों का, लूट के नोटों का, इसलिए वो ज़्यादा बोल रहे हैं कि मैं आ जाऊंगा। वो जब तक जिंदा है और जब तक भाजपा है वो कभी सत्ता में नहीं आ सकते,
सत्ता में नहीं आएंगे,
कभी नहीं आएंगे। इतनी उनकी जिंदगी है, गारंटी लिखने को तैयार हूं, वो कभी नहीं आएंगे। वो देश के मुख्यमंत्री हैं, अपने आप को पढ़े लिखा दावा करते हैं, इतना झूठ क्यों बोले? अब सब समाप्त हो जाएंगे और वो जीत जाएंगे। वो कभी भी नहीं जीत सकते, उनका इतना निगेटिव व्यक्तित्व है।
नेगेटिव है व्यक्ति तो।
बिल्कुल।
लेकिन वो तो लगातार आरोप लगा रहे भाजपा पर।
देखिए, उनके पास आरोप के अलावा कुछ है ही नहीं सौदा, उनके पास सिस्टमेटिक कुछ नहीं। वो उन्हें क्या आर्गुमेंट माराएंगे? मेरे जैसे मामूली आदमी से चार मिनट वो टीवी में बहस कर ले, देश फैसला कर लेगा।
चैलेंज दे रहे Akhilesh यादव को,
Akhilesh यादव को नहीं, पूरे विपक्ष को चैलेंज है, पूरे कांग्रेस के rahul gandhi को, मल्लिकार्जुन खड़गे को और उसको सोनिया को भी, सबको चैलेंज है जो विपक्ष में बोलता हूँ, सबको।
पूरे विपक्ष को। आपका क्या नाम है?
मीनाक्षी सिसोदिया।
मीनाक्षी जी, आपको क्या लगता है कि कैसे बीते 10 साल मोदी जी?
बहुत अच्छा बीते हैं, हम लोगों को बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, आप लोग तो डेली देख ही रहे हैं।
हाँ, लेकिन यूपी में प्रियंका गांधी आई थी, कहती थी लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, महिलाएं सुरक्षित नहीं है यूपी में।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है, महिलाएं ज़्यादा सुरक्षित है इस टाइम पे।
अच्छा,
योगी जी और मोदी जी के सरकार में महिलाओं को काफ़ी अच्छा सुरक्षा प्रदान हो रहा है।
पहले की सरकारों में क्या था?
पहले की सरकारों में हम लोग बाहर निकल नहीं पाते थे शाम के समय, और अब ऐसा नहीं होता है। अभी तो कहीं भी जाते तो बोलते हैं अरे योगी जी की सरकार है, मोदी जी की सरकार है, तो हम लोग बहुत खुश होते हैं।
अच्छा, अच्छा, कोई दिक्कत नहीं आती, सब बढ़िया चल रहा है।
बिल्कुल नहीं आए, यहाँ तक कि हमारा प्रशासन भी महिलाओं की और सभी लोगों की बात सुनता है।
लेकिन Akhilesh भी कहते हैं कि महिलाएं तंग है सरकार में, वो फैसिलिटीज नहीं मिल पा रही है और सुरक्षा नहीं है।
बिल्कुल गलत। विपक्ष का तो कहना ही है कि कुछ ना कुछ तो बोलेंगे ही वो लोग, लेकिन ऐसा नहीं है।
अच्छा,
आप हर महिलाओं से यहाँ से हमारे उत्तर प्रदेश में क्या पूरे भारत देश में पूछ के देखें, महिला मोदी राज में सुरक्षित है।
कह रहे महंगाई है, बेरोजगारी है, रसोई महंगी हो गई है, 400 का सिलेंडर 1000 रुपये में हो गया है।
सर कांग्रेस के टाइम पे भी ऐसा ही था। कांग्रेस के टाइम पे हम लोग ब्लैक में लेते थे, भले सिलेंडर छः सौ रुपये का रहा हो, पाँच सौ रुपये का रहा हो, लेकिन हम उसको ब्लैक में खरीदते थे।
अच्छा, अच्छा,
तो लेकिन अब तो ऐसा नहीं है। और उस समय में सैलरी देखो और आज की सैलरी देखो, ये तो केवल महंगाई महंगाई बोलते हैं, लेकिन उस दर उस समय में मजदूर की क्या रोजगार थी और आज की डेट में मजदूर की क्या है, वो देखिए, फिर आप कैसे महंगाई को आप आकलन कर रहे हैं।
तो अब क्या लग रहा है प्रधानमंत्री कौन बन रहा है 2024 में?
हमारे मोदी जी बनेंगे।
और जो ये ग-, इंडिया गठबंधन बना के ये पैदल पैदल rahul gandhi पूरे देश में घूम रहे हैं, इनका क्या होगा?
आज इनको कौन पूछ रहा है? <laughs>
अच्छा,
ऐसा तो नहीं है कि rahul gandhi जी कोशिश करेंगे तो कामयाब होंगे, वो नहीं है। काम करके दिखाना होता है और मोदी जी ने काम करके दिखाया है।
तो कांग्रेस ने नहीं काम करके दिखाया?
कांग्रेस ने काम किया है तो हमेशा आतंकवादियों का ही चर्चा चली है।
अच्छा,
दस साल में आपने कहीं भी कोई आतंकवादी का कोई भी देखा हो आप लोगों ने? मैं यहाँ पर हैदराबाद से आई हूँ और हमेशा मैं यहाँ देखती थी कि कहीं ना कहीं गोली बारूद चल रही है, कुछ और भी कुछ चल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है।
हाँ, हाँ,
दस साल में तो मैं बहुत ही सुरक्षा महसूस कर रही हूँ।
सुरक्षित महसूस करते हैं इस सरकार में।
बिल्कुल मैं करते हैं।
रेणु जी, आपको क्या लगता है कि जो पहले की सरकार रही, Akhilesh यादव की सरकार होती थी, अब योगी जी की मोदी जी की सरकार है, क्या कोई फर्क नजर आता है पहले की और अब की सरकार में?
जी, बहुत फ़र्क आता है।
क्या नजर आता है?
हमारे भारत का नाम हो गया मोदी।
हाँ, कैसे लग रहा है मोदी जी ने कर दिया?
जी, मोदी जी ने कर दिया।
तो अब क्या लग रहा है आपको कि 2024 में प्रधानमंत्री मोदी जी तीसरी बार बन जाएंगे, या फिर जो एक गठबंधन हो रहा है, इंडिया गठबंधन एक हुआ है, उसमें से कोई चुन कर आ जाएगा।
कितने गठबंधन होले बनेंगे तो मोदी जी ही।
मोदी ही बनेंगे।
जी।
क्या नजर आता है ऐसा मोदी में आपको?
सारे फैसिलिटीज़ उन्होंने दी हैं हमारे भारत को, क्या हर धर्म को, सभी धर्म को, एक धर्म को नहीं सभी धर्म के लिए उन्होंने कुछ ना कुछ काम किए हैं। जैसे कि
नहीं बताइए, कुछ बताना चाहती हैं तो बता दीजिए, कुछ भी है तो।
नहीं बस इतना ही।
बस इतना ही बोलना चाहते हैं।
हाँ।
आपका क्या नाम है?
अंजू खोकर।
अंजू जी, आप क्या समझते हैं कि किस तरह की रही है सरकार, दस साल कैसे बीते?
बहुत अच्छे दस साल हमने अब से पहले ऐसी सरकार नहीं देखी थी। सबसे बड़ी बात इसमें क्या है कि महिलाओं का बहुत सम्मान है और हमारे क्षेत्र की जो बात करें तो इतना कार्य हमने कभी किसी सांसद को अपने क्षेत्र में हमने कभी देखा नहीं। हमारे जो डॉक्टर सत्यपाल जी सांसद जी हैं वो मतलब गांव-गांव नहीं घर-घर जाकर और लोगों की समस्या सुनते भी हैं और क्षेत्र में काम तो इतना कराया कि जो गिनाने लगे तो सुबह से शाम क्या अगला दिन भी हो जाएगा, लेकिन उनके कार्य जो हैं वो बंद नहीं होंगे।
कार्य बहुत ज़्यादा हुए हैं, तो क्या लग रहा है प्रधानमंत्री फिर से narendra modi हो जाएं?
बहुत ज़्यादा आपको होंगे नहीं हैं, होंगे भी और आगे मतलब 2050 तक इतने तक जिंदा है, जब तक वे मतलब इस पद के लिए हैं वो प्रधानमंत्री ही रहेंगे।
लेकिन यहाँ पश्चिम में तो कहते हैं कि इधर तो जाटों का एक दबदबा है और जाट भाजपा के खिलाफ है।
मैं जाट ही हूँ और मैं ऐसे गढ़ से हूँ जो चौधरी चरण सिंह का गढ़ माना जाता है छपरौली क्षेत्र से, लेकिन हमारे आज के युवा भाजपा को पूरा सपोर्ट कर रहे हैं और मतलब आगे बढ़ के भी आ रहे हैं भाजपा को सपोर्ट करने के साथ साथ में मतलब और लोगों को भी जोड़ने का काम कर रहे हैं।
नहीं, आप तो कह रहे हैं आप चौधरी चरण सिंह के गढ़ से छपरौली से हैं और जाट हैं,
जी।
कहा जाता था।
तो फिर भाजपा में क्या दिख रहा है आप लोगों को? आपकी अपनी पार्टी लोकदल पार्टी कहते हो तो
ये कोई जाट ठप्पा लगने से कोई लोकदल हमारी पार्टी नहीं हुई है। आ, मैं थी मतलब ठीक बोल सकते हैं क्योंकि चौधरी अजीत सिंह को भी हमारे सांसद जी ने खुद हराया था, उन्हीं के क्षेत्र में हराया था, तो इसलिए अब ये नहीं बोल सकते कि हाँ अब कम से कम मैं बोल सकती हूँ जाटों में भी 50% bjp को सपोर्ट करें।
जाटों में फिफ्टी परसेंट आ गया नंबर,
बिल्कुल जी बिल्कुल, ज़्यादा भी हो सकते हैं
ज्यादा ही है, ज्यादा ही
ज्यादा हो सकता है।
जी जी।
ज्यादा है।